हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग सभी? क्या हाल चाल है? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं plant kingdom यानी पादप जगत। भैया इस चैप्टर में पढ़ने वाले क्या हैं आपको पता है, इस पृथ्वी पर बहुत प्रकार के प्लांट पाए जाते हैं, बहुत प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें फूल होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिनमें फूल नहीं होते, कोई प्लांट बड़े होते हैं, कोई छोटे होते हैं। तो सभी प्रकार के प्लांट के बारे में हम लोग इस चैप्टर इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग ये मान के चलो दो क्वेश्चन आप लोगों को जरूर इससे देखने को मिलेंगे। और दोस्तों साथ में आप लोगों को पता है आज नव वर्ष का पहला दिन है, तो आपको और आपको पूरे परिवार को इस नव वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। ये नया साल आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां, बहुत सारी तरक्की लेकर आए, ऐसी मैं प्रार्थना करता हूं। ठीक है, तो बिल्कुल साल नया है, लेकिन जो अपना टारगेट है, जो अपना गोल है वो पुराना है। और आप लोगों को पता है गोल क्या है आप लोगों का, Railway Group D एग्जाम या फिर एनटीपीसी सीबीटी 2 एग्जाम, क्योंकि आप लोग काफी समय से उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। तो साल नया हो गया, लेकिन आप लोगों का जो मेहनत है वो और भी नई होनी चाहिए, और भी प्रकार से आप लोगों उसको अच्छे से करना सब कुछ। ठीक है दोस्तों, चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्लास। और आपको पता है डेली 1 पीएम 2 पीएम पे क्लास चलती है, फ्री क्लास हो दोनों, और शानदार एमसीक्यू होती है। क्लास में जुड़ो, शानदार मजा आ जाएगा। यहां पर आपको रैंक भी मिलती है। ज्वाइन कैसे करना है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, वहां पर गोल सेलेक्ट करें, SSC एग्जाम नॉन टेक्निकल, इसके स्पेशल क्लासेज में आ जाइए, मेरा नाम सर्च करें Neeraj Jangid, मुझे फॉलो कर लीजिए, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे कोड पूछा जाता है, नीरज इलेवन लगा के अनलॉक कर दीजिएगा, है ना। और इस लेक्चर की PDF मेरे Telegram चैनल से आप लोगों को मिल जाएगी, science by Neeraj Jangid. चलिए आ जाइए, स्टार्ट करें। तो स्टार्ट करते हैं पादप जगत, plant kingdom. Happy new year आप सभी को भी दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर। चलिए तो देखिए दोस्तों, बात करते हैं पहले तो कि सर प्लांट बोलेंगे किसको। हम लोगों को यही नहीं पता होता कि भैया ये प्लांट है या नहीं। जैसे आप लोग मशरूम की सब्जी आप लोगों ने खाई होगी, तो उस मशरूम को प्लांट बोलोगे या नहीं बोलोगे? तो पहले तो हम लोगों को यह क्लियर करना पड़ेगा ना प्लांट किसको बोलेंगे। तो देखिए इस पृथ्वी पे बहुत प्रकार के जीव यानी बहुत प्रकार के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। ऑर्गेनिजम्स यानी जीव किसको बोलते हो? जिनमें लाइफ होती है। और आप लोगों को पता है जिनमें भी लाइफ होती है उनमें सेल पाई जाएगी, उनमें कोशिका पाई जाएगी, ऐसा हो ही नहीं सकता। जैसे पत्थर में लाइफ होती है क्या? नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि उनमें सेल ही नहीं पाई जाती, कोशिका ही नहीं पाई जाती। तो जितने भी आप लोगों के ऑर्गेनिजम्स है, जितने भी आप लोगों के जीव है, उनको आर एच विटेकर साहब के द्वारा पांच अलग अलग किंगडम यानी पांच जगत में विभाजित किया गया था। कौन कौन से थे पांच जगत में आप लोगों को बता देता हूं। एक था मोनेरा किंगडम यानी मोनेरा जगत, एक था आप लोगों का प्रोटिस्टा किंगडम यानी प्रोटिस्टा जगत, समझ गए बात को। एक था आप लोगों का फंजाई किंगडम यानी कवक जगत, एक था आप लोगों का एनिमेलिया किंगडम यानी जंतु जगत, और एक था आप लोगों का प्लांटाई किंगडम जिसको आप लोग हिंदी में बोलेंगे पादप जगत। तो बेसिकली आज हम लोग इस वाले किंगडम के बारे में पढ़ने वाले हैं, इस जगत के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो क्वेश्चन ये आता है कौन से जीवों को इस वाले जगत में रखा गया, पादप जगत में कौन से जीवों को रखा गया, क्वेश्चन ये है। तो बात आती है कि सर पादप जगत में कौन से जीवों को रखा गया, आइए मैं आपको बताता हूं। देखो तो बात करते हैं किंगडम प्लांटाई यानी पादप जगत के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं कि पादप जगत में कौन से जीवों को रखा गया। आइए, तो पहली चीज, ऐसे जीव, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें यूकैरियोटिक सेल पाई जाती है, जिनमें यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है, उसको रखा गया इस वाले जगत में। मतलब कुल मिला के बात है, प्लांट्स आप लोग किसको बोलोगे, प्लांट्स यानी जो पादप होंगे वो किसको बोलोगे, ऐसे जीव जिनमें यूकैरियोटिक सेल पाई जाए। अब भैया यूकैरियोटिक सेल तो हमारे में भी पाई जाती है, यूकैरियोटिक सेल तो भैया जो कवक होते हैं, फंगस होते हैं, उनमें भी पाई जाती है कि तो केवल एक इस आधार पर आप लोग बोल सकते हो कि वो प्लांट होगा, नहीं। और चीजें सुनो भैया, वो मल्टी सेलर होने चाहिए, बहुकोशिकीय होने चाहिए, बहुत सारी कोशिका से मिलके बने होने चाहिए। तो सर हम भी बहुत सारी कोशिकाओं से मिलके बने हैं। अरे सुनो तो सर, ये भी और चीज बताता हूं दोस्तों, उनमें सेल वॉल प्रेजेंट होनी चाहिए। सेल वॉल क्या होता है, कोई भी कोशिका होती है ना, उसके चारों ओर एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति, और इसके अंदर एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली। समझ गए? तो हमारी जो कोशिका होती है उसके चारों ओर सेल वॉल कोशिका भित्ति नहीं होती है, जबकि जो प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं, उनमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है। क्लियर? तो भैया सेल वॉल प्रेजेंट होनी चाहिए, और इस सेल वॉल किसकी होती है, सेल्यूलोज की होती है, ध्यान रखेंगे। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज, क्या वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, क्या वो प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, क्या वो अपना भोजन खुद बना सकते हैं? बिल्कुल सर, अपना भोजन बना सकते हैं। तो वो आप लोग के ऑटोट्रॉफिक होते हैं, स्वयंपोषी होते हैं। क्लियर? तो अगर किसी में आप लोग ये सारी विशेषताएं देख पा रहे हो तब जाके आप लोग उसको बोलोगे प्लांट यानी पादप। समझ गए बात को? अरे बताइए दोस्तों, आप सभी को भी नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आपको ही नहीं आपके पूरे परिवार को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आपको पता है इस नए साल में आपके परिवारजन ज्यादा खुश कब होंगे, आपको भी पता है, बोलने की जरूरत नहीं है। जो वो देख रहे हैं आपको मेहनत करते हुए पिछले दो साल से, ढाई साल से, तो फाइनली उनका रिजल्ट आप लोगों को इस साल उनको देना है। समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं?
तो ये साल नया है, लेकिन जो आपके परिवार वालों की जो उम्मीद है वो पुरानी है, है ना। आपका जो टारगेट है पुराना है, वो है आप लोगों का exam railway group D NTPC, जिसके लिए आप लोग काफी समय से इंतजार कर रहे थे। एग्जाम डेट आ चुकी है, तो बिल्कुल पढ़ाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। साल नया है, मेहनत और नहीं नहीं होनी चाहिए। ऐसी नहीं कि भैया नया साल आ गया सर अब तो कुछ पिछले दो साल से पढ़ रहा हूं अब कम कर दे, नहीं, कम करेंगे पढ़ना, एंजॉय भी करेंगे, बट जब आपके पास में आपका जो टारगेट है वो अचीव हो जाए। समझ गए बात को? आ जाइए। चलिए, तो भैया आपको पता पड़ गया प्लांट किसको बोलोगे, पौधा किसको बोलोगे, आपको पता पड़ गया। आ जाइए, अब क्वेश्चन ये आता है कि सर मशरूम, क्या मशरूम पौधा है क्या? मशरूम क्या पौधा है क्या? आइए डिस्कस करते हैं दोस्तों। जब हम लोगों ने देखा इसमें कौन सी कोशिका पाई जाती है, इसमें यूकैरियोटिक सेल पाई जाती है। हमने देखा जो मशरूम होता है ना, वो एक कोशिका से मिलके नहीं बना होता, बहुत सारी कोशिकाओं से बनके मिलके बना होता है, यानी ये मल्टी सेल्यूलर होता है। सर इसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है। आप देखोगे यार ये तो सारी की सारी जो विशेषता है ना किसकी जैसी है, प्लांट की जैसी है, लेकिन ध्यान रखेंगे ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते, अपना भोजन खुद नहीं बना सकते, ये ऑटोट्रॉफ नहीं होते, स्वपोषी नहीं होते। अगर ये चारों चीजें मिलेगी तब जाके आप लोग उनको प्लांट बोलोगे। क्लियर है क्या? समझ गए बात को? ठीक है, आ जाओ। अब बात करते हैं कि सर जो प्लांट होते हैं बहुत प्रकार के होते हैं, तो बताइए ना प्लांट मतलब कैसे कैसे हम लोग बोलेंगे, ठीक है ना, बताओ जल्दी से। दोस्तों आवाज वगैरह ठीक आ रही है मेरी, एक बार बता दीजिए, आवाज वगैरह ठीक आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? ठीक है, चले आगे। चलिए ठीक है। हाँ, तो हम लोग बात कर रहे थे प्लांट के बारे में, डिस्कस कर रहे थे प्लांट कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों जितने भी प्लांट होते हैं ना उसको आप लोग दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हो, है ना। एक को बोलोगे आप लोग क्रिप्टोगैम्स और हिंदी में बोलोगे अपुष्पोद्भिद या सिंपली अपुष्पोद्भिद बोल सकते हैं, और एक होते हैं फेनेरोगेम्स जिसको हिंदी में आप लोग बोलोगे पुष्पोद्भिद। अब जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है अपुष्पोद्भिद, तो इन वाले प्लांट की दोस्तों विशेषता क्या होती है, इनमें पुष्प यानी फ्लावर नहीं पाया जाता। समझ में आ गया दोस्तों?
कहानी क्लियर है? ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इन वाले प्लांट की और क्या विशेषताएं होती है दोस्तों। इनमें जो सीड होता है ना, बीज नहीं पाया जाता, जबकि इन वाले प्लांट के बारे में क्या आप लोग बोलेंगे कि इनमें बीज, इनमें जो सीड होता है वो पाया जाता है और इनमें जो फ्लावर होते हैं, जो पुष्प होते हैं, वो भी आप लोगों को मिल जाएंगे। कहानी क्लियर है? चलिए आगे। क्लियर? चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, जो ये क्रिप्टोगेम्स होते हैं ना, इसको भी आप लोग तीन पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हो। कौन कौन से? एक तो थैलोफाइटा, एक हो जाएगा आपका ब्रायोफाइटा और एक हो जाएगा टेरिडोफाइटा। तो पहले हम लोग समझते हैं थैलोफाइटा वाले जो प्लांट होते हैं ना, उनकी क्या खास बात होती है। दोस्तों ये बिल्कुल सिंपल होते हैं, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सरल है, बिल्कुल सरल प्लांट होता है। सिंपल का मतलब क्या है, सरल का मतलब क्या है दोस्तों, ना ही इसमें आप लोगों को स्टेम मिलेगा, ना ही आप लोगों को इसमें तना मिलेगा, ना ही आप लोगों को इसमें पत्तियां यानी लीव्स, आप लोगों को इसमें पत्तियां भी नहीं मिलेगी, आप लोगों को इसमें रूट्स यानी जड़ भी नहीं मिलेगी। मैंने आपको एक चीज तो बताई दी कि इसमें फ्लावर और सीड दोनों ही नहीं होंगे, है ना। ना थैलोफाइटा में मिलेंगे आपको फ्लावर, ना ब्रायोफाइटा में, ना टेरिडोफाइटा, क्योंकि तीनों किस प्रकार के प्लांट है, क्रिप्टोगेम्स। और क्रिप्टोगेम्स की मैंने कॉमन कंडीशन बताई है कि इनमें पुष्प नहीं पाया जाता, बीज नहीं पाया जाता। तो आप लोग बोलेंगे इनमें भी पुष्प नहीं पाया जाता और बीज नहीं पाया जाता। क्लियर? और अगर आप लोगों से पूछा जाए कि उनकी कुछ और विशेषताएं बताइए, तो आइए मैं आप लोगों को कुछ और बताता हूं। देखो दोस्तों, थैलोफाइटा से आप लोग ध्यान रखेंगे थैलस, है ना। थैलस का मतलब क्या है, इनका जो स्ट्रक्चर होता है ना, जैसे आप लोगों ने अपने आसपास में कोई पेड़ देखे होंगे, उसमें आप लोगों को पत्तियां दिखती होगी, जड़ दिखता होगा, इनकी बॉडी बिल्कुल एक थैलस की जैसी होती है। मतलब ना ही इसमें आप लोगों को पत्तियां दिखेगी, ना ही आप लोगों को इसमें जड़ें दिखेगी, ना ही आप लोगों को इसमें तना दिखेगा। कहानी क्लियर है? कहानी क्लियर है? ठीक है सर। और क्या विशेषता होती है मैं आपको बताता हूं। देखो जैसे मान लीजिए ये कोई प्लांट है, ये कोई पौधा है। आप लोगों को पता है प्लांट को भी पानी की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो इनके पास में पानी कहां से आता है, जो अंडर वाटर है ना, जो जमीन के नीचे पानी होता है ना, ये उस पानी का अवशोषण करते हैं, एब्जॉर्प्शन करते हैं। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए जड़ों से उस पानी को पूरे प्लांट में कौन लेकर जाता है, तो ध्यान रखिएगा जाइलम लेकर जाता है। दोस्तों जाइलम क्या है, एक टिश्यू है, उत्तक है। सर उत्तक क्या बोल, उत्तक किसको बोलते हो, ग्रुप ऑफ सेल, कोशिकाओं के समूह को ही उत्तक बोला जाता है। तो इसमें भी भैया बहुत सारी कोशिकाएं पाई जा रही ना, तो इसमें भी कोशिका जुड़ जुड़ के टिश्यू बनाती होगी, उन्हीं में से एक टिश्यू का नाम है जाइलम। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए जाइलम उत्तक क्या करता है, तो वो पानी का ट्रांसपोर्टेशन करता है।
क्लियर है क्या? दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जब भी फोटोसिंथेसिस होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो आप लोगों को पता है फूड बनता है, भोजन बनता है। इस भोजन को पूरे प्लांट में ट्रांसपोर्ट करने का कौन, काम कौन करता है? तो इस भोजन को पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है फ्लोएम। कौन करता है? फ्लोएम। ये फ्लोएम क्या है? ये भी एक टिश्यू है, ये भी एक उत्तक है। अरे समझ गए क्या? तो अगर आप लोगों से पूछा जाए थैलोफाइटा वाले प्लांट में जाइलम पाया जाता है क्या? नहीं पाया जाता। फ्लोएम पाया जाता है क्या? नहीं पाया जाता। तो ये सारी विशेषताएं मैंने आपको बता दी थैलोफाइटा वाले प्लांट में। तो आप मुझे एक चीज बताइए, अगर इन वाले प्लांट में जाइलम नहीं है, अरे थैलोफाइटा वाले प्लांट में अगर जाइलम नहीं है तो पानी का ट्रांसपोर्टेशन हो पाएगा क्या पूरे प्लांट में? नहीं हो पाएगा। फ्लोएम नहीं है, इसका मतलब क्या है कि जो भी फोटोसिंथेसिस से फूड बना, क्या वो पूरे प्लांट में जा पाएगा क्या? नहीं जा पाएगा। तो एक्चुअली यहां पर ना ही वाटर का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, ना ही भोजन का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। तो इसके प्लांट में ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जो भोजन का ट्रांसपोर्टेशन करवा दे, जो फूड का ये पानी का ट्रांसपोर्टेशन करवा दे। तो अगर किसी प्लांट में ऐसा सिस्टम पाया जाता है तो उसको बोलते हैं वस्कुलर सिस्टम। तो आप लोग बोलेंगे क्या इसमें वस्कुलर सिस्टम पाया जाता है क्या? क्या इसमें संवहनीय तंत्र पाया जाता है? संवहनी तंत्र का मतलब क्या है? इसमें जाइलम और फ्लोएम है क्या जो किसी चीज का संवहन करा सके? ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है क्या फूड का और पानी का? नहीं हो रहा। तो आप लोग बोलेंगे कि इसमें वस्कुलर सिस्टम नहीं पाया जाता। शॉर्ट में लिख देता हूं मैं वीएस, है ना, वस्कुलर सिस्टम नहीं पाया जाता यानी संवहनी तंत्र नहीं पाया जाता। कहानी क्लियर है क्या? कहानी क्लियर है क्या? बताओ। इतनी सारी बातें मैंने आपको बता दी थैलोफाइटा वाले प्लांट के बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों ब्रायोफाइटा वाले प्लांट की क्या खास बात है। दोस्तों अगर मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें आप लोगों को लीव्स यानी पत्तियां मिल जाएगी, इसमें रूट यानी जड़ आप लोगों को मिल जाएगी, इसमें जो तना स्टेम वो आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन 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 मैं आप लोगों को क्या बताऊं, इधर देखो, जैसे आप लोग अगर मैं कोई बड़ा सा पेड़ हो, मैं आप लोगों को बोलूं इसकी जड़ की जड़ को पहचानो, तो आप लोग पहचान जाओगे क्या? हाँ सर, देखो मोटी मोटी जो आप लोगों की मिट्टी के अंदर घुस रही है, इसको आप लोग जड़ बोलोगे। तो भैया बहुत से प्लांट ऐसे हैं जिनकी जड़ आप लोग देखते पहचान जाओगे कि भैया ये जड़ है। तो भैया इनमें जड़ पाई तो जाती है, लेकिन एक प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं होता, एक वेल डेवलप्ड रूट नहीं होती। सिमिलरली पत्तियां है तो सही, मतलब वो एग्जैक्ट डेवलप नहीं है, एक पत्ती जैसे कुछ आकृति है। स्टेम तना जो होता है ना वो बिल्कुल ऐसे वेल डेवलप्ड नहीं है। तो इनको हम लोग क्या बोलेंगे? फॉल्स यानी असत्य। तो इसमें क्या पाई जाती है? फॉल्स लीव्स पाई जाती है, असत्य पत्तियां पाई जाती है। इसका मतलब क्या है, पत्तियां जैसे एक्चुअल में होनी चाहिए वैसी नहीं होके थोड़ा सा ऐसे अनडेवलप्ड शेप है। क्लियर है क्या? सिमिलरली रूट यानी जड़ भी है, स्टेम तना भी है, बट कैसे है, फॉल्स है, असत्य है। क्लियर है क्या? अगर आप लोगों से पूछा जाए कि क्या ब्रायोफाइटा वाले प्लांट में सीड यानी बीज पाए जाते हैं क्या, आप लोग बोलेंगे नहीं, क्योंकि यार क्रिप्टोगेम्स की कॉमन चीज है कि इनमें बीज नहीं मिलेगा, पुष्प नहीं मिलेगा, तो ना इसमें ना इसमें ना इसमें, किसी में भी बीज और पुष्प नहीं मिलेंगे तो सीड नहीं मिलेगा। और बताइए और क्या नहीं मिलेंगे? फ्लावर यानी पुष्प नहीं मिलेंगे। जाइलम मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा सर। फ्लोएम मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा सर। तो ये विशेषता है ब्रायोफाइटा वाले प्लांट की, समझ गए। आगे हम लोग बात करते हैं टेरिडोफाइटा वाले प्लांट। ये आपके पहला नंबर का हो गया, ये दूसरे नंबर का और ये तीसरे नंबर का, समझ गए। आ जाओ। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए टेरिडोफाइटा वाले प्लांट में क्या सर पुष्प होते हैं क्या, फ्लावर होते हैं क्या? नहीं होते। बीज पाए जाते हैं क्या? नहीं पाए जाते। तो लिख लो, अगर आप लोगों से कोई पूछे बीज मिलेगा क्या, आप लोग बोलेंगे नहीं। इनमें पुष्प मिलेगा क्या? नहीं। इनमें जड़ मिल जाएगी क्या? बिल्कुल मिल जाएगी। इसमें तना मिल जाएगा क्या? बिल्कुल मिल जाएगी। इसमें पत्तियां मिल जाएगी क्या? बिल्कुल मिल जाएगा। अरे इसमें जाइलम मिल जाएगा क्या? जाइलम बिल्कुल मिल जाएगा। इसमें फ्लोएम मिल जाएगा क्या? बिल्कुल मिल जाएगा। देखो तो अगर आपसे पूछा जाए इन तीनों में सबसे डेवलप्ड प्लांट कौन से है? टेरिडोफाइटा वाले प्लांट है। क्लियर है क्या? क्लियर है? समझ गए? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अभी केवल इसको और डिटेल में पढ़ ले, इसके बाद में हम लोग स्टार्ट करेंगे ये वाला पार्ट। दोस्तों कहानी क्लियर है? थम्स अप करके बताइए। चले आगे, क्लियर? आ जाओ, आ जाओ। फिर हम लोग इसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले केवल इन्हीं को हम लोग डिटेल में पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोग हेडिंग डाल लीजिए थैलोफाइटा, है ना। सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिए थैलोफाइटा, और सबके एग्जांपल देंगे, टेंशन मत लो आप लोग। समझ में आ गई बात को? क्लियर? क्लियर? आ जाओ। चलो, तो थैलोफाइटा वाले प्लांट में आप बताओगे इनकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, मतलब क्या इनकी बॉडी में आप लोगों को तना, पत्ती, जड़ मिलेगी क्या? नहीं दोस्तों, ये प्लांट का स्ट्रक्चर बहुत सिंपल होता है, मतलब डिफरेंशिएटेड नहीं होता। डिफरेंशिएटेड का मतलब क्या है? विभेदित नहीं होता। इसमें आपको दिखेगी नहीं कि ये ये जड़ है, ये तना है, ये पत्तियां है। तो आप लोग बोलेंगे इनकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, ये अनडिफरेंशिएटेड है, अविभेदित, इसमें ये बटे हुए ही नहीं है तने में, पत्तियों में, जड़ों में। समझ गए बात को? तो ये आप लोगों के अनडिफरेंशिएटेड है, अविभेदित है। चले आगे आ जाइए, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, क्या इसमें वस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं क्या, संवहनी उत्तक पाए जाते हैं? बताओ संवहनी उत्तक किसको बोलेंगे? जो किसी ना किसी चीज का संवहन करवाए, जो किसी ना किसी चीज का ट्रांसपोर्टेशन करवाए। तो बताओ इसके एग्जांपल बताओ वस्कुलर टिश्यू के, दो एग्जांपल बताओ सर। जाइलम, जाइलम किस चीज का करवाता है ट्रांसपोर्टेशन?
पानी का। बात करी जाए फ्लोएम, फ्लोएम किसका करवाता है? फूड का, यानी भोजन का। तो इसमें पाए जाते हैं क्या? सर नहीं पाए जाते, तो आप लोग बोलेंगे एब्सेंट होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। याद रह जाएगा क्या? अरे बताइए, बताते नहीं हो। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, आप ही मुझे बताइए कि इन थैलोफाइटा वाले प्लांट में सीड यानी बीज पाए जाते हैं क्या? आप लोग बोलेंगे नहीं सर, एब्सेंट होते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, क्या इनमें फ्लावर मिलेंगे क्या, पुष्प मिलेंगे क्या? तो मैंने जब आपको बताया था प्लांट आपके दो प्रकार के होते हैं, एक तो क्रिप्टोगेम्स जिसको आपने अपुष्पोद्भिद बोला था, मैंने क्या बताया था क्रिप्टोगेम्स के बारे में, इन वाले प्लांट में ना ही आप लोगों को सीड मिलेगा ना ही आप लोगों को फ्लावर मिलेगा। तो सीड के बारे में तो मैं आपने बोल दिया एब्सेंट, फ्लावर मिलेगा क्या? नहीं, फ्लावर भी आप लोगों का एब्सेंट होगा। और एक चीज मैं बता दूं आप लोगों को, एक चीज बता दूं अभी के लिए ध्यान रख लोगे, फ्लावर से ही फ्रूट बनता है, जो फूल होता है ना फूल से ही फल बनता है। तो अगर फूल नहीं होंगे तो फल मिलेंगे क्या? नहीं सर, दोनों आप लोगों के एब्सेंट हो जाएंगे। समझ गए क्या बात को? अरे समझ गए क्या? क्लियर है क्या? आ जाओ, आप मुझे बताइए ये वाले जो आप लोगों के प्लांट है ना थैलोफाइटा वाले, ये आप लोगों को जनरली कहां पर मिलेंगे? भैया लैंड पे मिलेंगे, कहां पर मिलेंगे? हवा में मिलेंगे, कहां मिलेंगे? हवा में कौन सा मिलेगा? ठीक है, तो ये आप लोगों के दोस्तों बिल्कुल वेट वाली जो होती है ना, पर थोड़ी गीली सी जगह ना, ह्यूमिड वाली जगह, जैसे पानी के जस्ट आसपास का वो मान लो, उस वाली जगह पर आप लोगों को मिलेंगे। कुछ प्लांट ऐसे भी होंगे जो पानी में मिलेंगे, जैसे एल्गी जो होते हैं ना, शैवाल, वो भी एक प्रकार के प्लांट ही होते हैं। कौन से वाले होते हैं? थैलोफाइटा वाले ही तो होते हैं, तो वो पानी में मिलते हैं। तो है ना, पानी गीली वाली जगह मिलेंगे आप लोगों को, मॉइस्ट वाली जगह मिलेंगे। ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सर थैलोफाइटा के कुछ एग्जांपल्स तो बताइए, अभी एग्जांपल्स बताएंगे। ठीक है, थैलोफाइटा के दो एग्जांपल्स आप लोगों को ध्यान रखना है, एल्गी यानी शैवाल और लाइकेन। अब एक्चुअली मैं बता दूं ये लाइकेन क्या है। ये लाइकेन आप लोगों का एक सिंगल ऑर्गेनिज्म नहीं है, एक जीव नहीं है। जैसे भैया एल्गी तो एक जीव है, एल्गी क्या होता है, ये भी एक प्रकार के प्लांट होते हैं, ना ही इसमें जड़ पत्ती तना कुछ भी मिलेगा, जिनका स्ट्रक्चर बिल्कुल सिंपल होता है। तो ऐसे प्लांट को आप लोग बोलोगे एल्गी शैवाल। और ना ही इसमें जड़ जड़ें मिल रही है, ना ही पत्तियां, ना ही तना, ना ही जाइलम, ना ही फ्लो, ना ही फ्लोएम, ना ही सीड मिल रहा, ना ही आप लोगों को फ्लावर मिल रहा, कुछ भी नहीं मिल रहा। तो इसको कौन से प्लांट में रखोगे आप लोग? ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? थैलोफाइटा वाले का हो जाएगा ना। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं लाइकेन की। देखो आप लोगों को मैं बता दूं, लाइकेन जो होता है ना, वो जैसे ये एक जीव हो गया, ये एक जीव नहीं है, लाइकेन एक आप लोगों का कंपोजिट ऑर्गेनिज्म है, या फिर आप लोग इसको मिक्स्ड ऑर्गेनिज्म यानी मिश्रित जीव भी बोलते हो, बोल सकते हो। सर क्या बोल रहे हो समझ में नहीं आया, आइए मैं आपको बता दूं।
जैसे दोस्तों आप लोग अकेले रह सकते हो क्या? हम लोग अकेले रह सकते हैं, है ना। ऐसा थोड़ी कि आप लोगों को पेड़ के चिपक के रहना पड़ेगा तभी जिंदा रह सकते हो। जैसे ही पेड़ को बाहों से निकाला आप भी मर गए और पेड़ भी नहीं बचा। बताओ ऐसा है क्या हम लोग अकेले रह सकते हैं ना? कोई ऐसा तो नहीं है कि नहीं सर मेरे को तो पेड़ से चिपक के सोना पड़ता है, जैसे ही मैं पेड़ को हटा दूं अपने हाथ से तो फिर मैं रह नहीं पाऊंगा, जी नहीं पाऊंगा। ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है ना। बट यहां पर लाइकेन क्या है, बेसिकली यहां पर दो जीव साथ में मिलके रह रहे हैं और इन दोनों जीवों को मिला के ही आप लोग क्या बोल रहे हो, लाइकेन बोल रहे हो। अब क्वेश्चन आता है कि कौन कौन से जीव है जो कि मिलके लाइकेन बना रहे हैं, तो एल्गी, जिसको आप लोग हिंदी में क्या बोलेंगे, शैवाल, और एक फंगस यानी कवक, ये मिलके क्या बना रहे हैं, लाइकेन बना रहे हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये दोनों मिले क्यों, दोनों आपस में संबंध क्यों बना रहे हैं, इसका कारण बताओ। क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूं जो कवक होते हैं ना वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते, तो इनको भोजन के लिए किसी ना किसी पर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। जबकि एल्गी शैवाल फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो फंगस इसके साथ में क्यों आया पता पड़ गया, ये एल्गी से अपना भोजन लेना चाहता है। बट क्वेश्चन ये आता है एल्गी क्यों आ रहा है इस फंगस के पास में? क्योंकि दोस्तों एल्गी को रहने के लिए जगह देता है, फंगस के ऊपर बैठते हैं आपके एल्गी, तो ये आपके फंगस क्या देते हैं, इस एल्गी को शेल्टर देते हैं, जगह देते हैं कि भैया मेरे ऊपर उग जा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो डेट्स वाई इन दोनों के बीच में संबंध रहता है, रिलेशन रहता है। क्लियर है क्या दोस्तों? क्लियर है? क्लियर? आप लोगों को मैं बता दूं, लिटमस पेपर जानते हो ना केमिस्ट्री में कि लिटमस पेपर क्या होता है, एसिड आप लोग डालोगे तो नीले से लाल हो जाएगा, बेस डालोगे क्षार डालोगे तो बताओ लाल से नीला हो जाएगा। तो जो लिटमस पेपर बनता है ना वो लाइकेन से ही बनता है। इस बार के एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था, ध्यान रखेंगे। जो लिटमस पेपर बनता है ना, लिटमस पत्र बनता है, वो आप लोगों के लाइकेन से बनता है, ध्यान रखेंगे। क्लियर है क्या? ठीक है, क्लियर है क्या? चले आगे? अरे चले क्या आगे? चलो आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। अरे भैया हैप्पी न्यू ईयर हो गई तो पढ़ लो। हैप्पी न्यू ईयर तो तब होगी जब हम लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे, ठीक है, सिलेक्शन होगा। आ जाओ आ जाओ, चलो आ जाओ। अब हम लोग बात करते हैं सर ब्रायोफाइटा वाले प्लांट के बारे में, ठीक है, ब्रायोफाइटा वाले प्लांट के बारे में, ब्रायोफाइटा वाले के बारे में, ठीक है। पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यहां पर शायद मिस हो गया है मेरे से, मैं आप लोगों को बताता हूं, जो एल्गी होते हैं ना, जो शैवाल होते हैं, एल्गी जो शैवाल, वो आप लोगों के तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? एक होता है आप लोगों का ग्रीन एल्गी यानी हरे शैवाल, एक होता है आप लोगों का रेड एल्गी यानी लाल शैवाल, और एक होता है आप लोगों का ब्राउन एल्गी यानी भूरे शैवाल, है ना। अभी लास्ट में मैं आप लोगों को एक साथ जब वो करूंगा तो इसके मैं आप लोगों को एग्जांपल्स बता दूंगा। अभी के लिए बस इतना से ध्यान रख लो, तीन प्रकार के होते हैं, अभी आगे चल के पढ़ेंगे इसको वापस, है ना। नेक्स्ट बात करते हैं ब्रायोफाइटा वाले प्लांट के बारे में। आप मुझे बताइए ब्रायोफाइटा वाले प्लांट क्या होते हैं, बताओ। तो पहले तो मुझे आप लोग बताएंगे इनकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है। क्या इनमें बॉडी में, इसमें भी तने जड़ पत्तियां कुछ भी नहीं दिखेगी क्या? क्या इनकी बॉडी डिफरेंशिएटेड होती है क्या? तो आप लोग बोलेंगे जी हाँ सर डिफरेंशिएटेड होती है, मतलब अलग अलग होती है, जड़ अलग दिखेगी, पत्ती अलग दिखेगी, तो जी हाँ सर डिफरेंशिएटेड होती है। लेकिन इसमें जो स्टेम होता है, जो लीव्स होती है और जो जड़ें होती है वो कैसी होती है? फॉल्स होती है। फॉल्स का मतलब क्या है? प्रॉपर डेवलप्ड रूट्स स्टेम नहीं पाए जाते, उनके जैसा कुछ पाया जाता है। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? आ जाओ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्या इसमें वस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं क्या? बताओ, आप ही बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। तो मैंने बताया था ना थैलोफाइटा में पाए जाते ना ब्रायोफाइटा में पाए जाते, तो आप लोग बोलेंगे एब्सेंट होते हैं। और वस्कुलर टिश्यू का मतलब क्या है? एक तो जाइलम की बात हो रही है, फ्लोएम की बात हो रही है, ठीक है। तो ना ही जाइलम पाया जाता ना ही फ्लोएम पाया जाता। चलिए, क्या इनमें बीज होते हैं क्या? यार ऑब्वियसली बात है, ना थैलोफाइटा ना ब्रायोफाइटा ना टेरिडोफाइटा, किसी में भी बीज नहीं होंगे, तो एब्सेंट होंगे, बीज इसमें नहीं पाए जाएंगे, अनुपस्थित है इसमें। बात करते हैं क्या इनमें फ्लावर और फ्रूट मिलेंगे क्या? भैया इन वाले प्लांट में फ्लावर नहीं आते हैं, और अगर फ्लावर ही नहीं आएगा तो क्या वो फ्रूट बनेगा क्या? नहीं बनेगा, क्योंकि फ्लावर से ही फ्रूट बनता है, तो सर एब्सेंट। अगर बात करी जाए इनका हैबिटेट क्या है, मतलब ये वाले प्लांट आप लोगों को कहां पर मिलेंगे, तो ये टेरेस्ट्रियल होते हैं, स्थलीय होते हैं, जमीन पे मिलेंगे, लैंड पे मिलेंगे। क्लियर है क्या? चले क्लियर, ठीक है, आगे चले, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं ब्रायोफाइटा वाले प्लांट की एक विशेषता है, जैसे हर कोई रिप्रोडक्शन करता है, प्रजनन करता है, तो ये रहते लैंड पे है, लेकिन इनको रिप्रोडक्शन के लिए, प्रजनन के लिए पानी की रिक्वायरमेंट होती है, इसीलिए हम लोग इनको क्या बोलते हैं, एम्फीबियन ऑफ plant kingdom बोलते हैं। पादप जगत का उभयचर किसको बोलते हैं? इन्हीं को बोलते हैं पादप जगत का उभयचर, amphibian, amphibian of plant kingdom किसको बोलेंगे आप लोग? एम्फीबियन किसको बोलेंगे? ब्रायोफाइटा वाले को बोलेंगे। क्लियर है क्या? चले आगे, ठीक है, आ जाओ।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ब्रायोफाइटा के बारे में कुछ और बात। इसके सर कुछ एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स आप लोगों को ध्यान रखना है। लीवर वॉट्स हो गया, हॉर्न वॉट्स हो गया और मॉज, ये आप लोगों को तीन इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आप लोगों से पूछा जाता है, तो ये तीन एग्जाम्पल्स आप लोगों को ध्यान रखना है। और प्यारे दोस्तों, चाहे आप लोगों के थैलोफाइटा वाले प्लांट हो, ब्रायोफाइटा वाले हो, कोई से भी प्लांट हो, सभी में फोटोसिंथेसिस हो जाता है, प्रकाश संश्लेषण हो जाता है, यानी ये स्वपोषी होते हैं। क्लियर है क्या? चले आगे आ जाइए। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टेरिडोफाइटा वाले प्लांट की। सर टेरिडोफाइटा वाले प्लांट की क्या खास बात होती है, आप मुझे बताएंगे इनकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है? क्या इसमें जड़ यानी रूट्स, पत्ती या तना आप लोगों को मिलेगा क्या? तो आप लोग बोलेंगे जी हाँ सर, इनकी बॉडी डिफरेंशिएटेड होती है, मतलब आप लोगों को इसमें तना, पत्ती या जड़ आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, अरे बोलो भैया, क्लियर है? ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि क्या सर इनमें वस्कुलर टिश्यू पाए जाएंगे क्या? बताओ। मैंने बताया था ये पहले ऐसे प्लांट है जिनमें आपको जाइलम और फ्लोएम मिलेगा, ना थैलोफाइटा में मिल रहा था ना ब्रायोफाइटा में मिल रहा था। जी हाँ सर, प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से होते हैं? जाइलम और फ्लोएम। समझ गए? बहुत बढ़िया, चलो आ जाओ। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या इनमें सीड, क्या इनमें बीज होते हैं क्या? बताओ। अरे नहीं होते यार, किसी में भी नहीं होते, ना थैलोफाइटा ना ब्रायोफाइटा ना टेरिडोफाइटा। सर इनमें क्या फ्लावर और फ्रूट पाए जाते हैं? फ्लावर नहीं पाए जाते, फूल नहीं पाए जाते, और जब फूल नहीं होगा तो फल कहां से बनेगा? तो सर एब्सेंट यानी अनुपस्थित। ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हैबिटेट, यानी इन ये कौन सी जगह पर मिलेंगे बताओ। तो एक्चुअली में ये वाले प्लांट भी क्या होते हैं, टेरेस्ट्रियल्स होते हैं, स्थलीय होते हैं ना, ये बिल्कुल आप लोगों के टेरेस्ट्रियल होते हैं। चलिए आगे। अब दोस्तों मैं एक चीज आप लोगों को बता देता हूं, आप लोगों को पता है जनवरी 1 से 3 है ना, मैं आपको बता दूं न्यू ईयर आप लोगों के लिए एक बहुत प्यारा सरप्राइज है। 22% ऑफ मिल रहा है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे। पहले नीरज 11 लगाने पर 10% मिलता था, अभी सीधा 22 मिल रहा है। 1 से 3 जनवरी तक ये ऑफर है, यानी आज कल परसों। और आपको पता है 5 जनवरी से मेरा आ रहा है बूस्टर कोर्स, तो आज ही आप लोग ले ले, इस ऑफर का फायदा उठा ले, कोड लगा लीजिएगा नीरज 11। ठीक है, नीरज 11 आपका प्यारा आपका दुलारा नीरज 11। क्लियर है क्या? तो एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं, इधर देखो, मैंने आप लोगों को आज इन वाले प्लांट के बारे में बता दिया। इन वाले प्लांट के बारे में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कर लेंगे, क्योंकि भैया न्यू ईयर है, आप भी मजे करो, क्योंकि आज बहुत से बच्चे ऐसे आधे तो रात का ही रात का सुरूर ही नहीं उतरा होगा अभी तो। कौन सी क्लास होती है सुबह साढ़े नौ बजे, अभी तो बिस्तर में पड़े होंगे वो, ठीक है। तो भैया ऐसे आप लोगों को पता है हमारा जो एग्जाम है पास में, मेहनत करनी है। मैंने कल आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा क्लास लगाई थी जिससे टाइम पे सिलेबस हो जाए, तो मेरी तरफ से तो सब कुछ कवर होता जा रहा है, लेकिन अगर आप लोग साथ में मेहनत नहीं करोगे, रिवाइज नहीं करोगे तो बहुत प्रॉब्लम आ जाएगी। समझ गए बात को? तो इसको हम लोग नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। और क्या आप लोगों को पता है डेली 1 पीएम 2 पीएम पे जो अपनी क्लास होती है, ठीक है, उसकी मैं पहले ही नोटिफिकेशन Telegram चैनल पर डाल देता हूं, जुड़ना मत भूलेगा, शानदार क्लास होगी, आज भी होगी, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बताया 1 से 3 जनवरी अभी आप लोगों के पास में ऑफर है, तो नीरज 11 लगा के इसमें आप लोग डिस्काउंट पा लीजिएगा, 22% डिस्काउंट है पूरा का पूरा। और ये 5 जनवरी से शुरू हो रहा है, तो बिल्कुल सोने पे सुहागा हो गया। 5 जनवरी से जस्ट पहले आप लोगों का ये ऑफर आ गया। और आपको बता दूं बूस्टर कोर्स जो स्टार्ट हो रहा है वो 5 जनवरी से हो रहा है। यहां पर 50 से अधिक क्लास मिलेगी, 2000 से अधिक प्रीमियम क्वेश्चन मिलेंगे। और ये क्वेश्चंस इस प्रकार से डिजाइन किए गए हैं मेरे द्वारा कि इनसे आपका हर एक टॉपिक कवर हो जाएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है आप लोगों से एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसकी थ्योरी पढ़ना मुश्किल होता है यार, दो दो तीन तीन क्लास लग जाए उसकी थ्योरी पढ़ने के लिए, और कभी कभी एक या दो क्वेश्चन आ जाता है, तो उस क्वेश्चन के माध्यम से उसका कवर कर लेंगे अपन, ठीक है। हर क्लास का बेस्ट सॉल्यूशन मिलेगा। जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन हो चुके हैं, मतलब आ चुके हैं, NTPC, ALP, JE, group D, सब तो कवर होंगे ही। और 2021 में जो भी पेपर हुआ उसके जो science के क्वेश्चन सब कवर करवाऊंगा मैं। Telegram पे आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी, अगर जानकारी चाहिए तो Telegram पे दिए नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का रेलवे एग्जाम का जब सब्सक्रिप्शन लोगे तो छह महीने का दोस्तों पच्चीस सौ रुपए है। कोड लगा लीजिएगा नीरज 11, जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाए। तो ये तो पहले था जब 10% ऑफ मिल रहा था, और आज आपको पता है अभी 22% मिल रहा है, तो ये 2250 से भी और कम हो जाएगा, ठीक है। तो मिलेंगे दोस्तों 1 बजे और 2 बजे की अनअकैडमी वाली क्लास में। और आप सभी को once again happy new year. बढ़िया मस्ती से पढ़ाई करिए, मेहनत करिए, जो सक्सेस है फिर उसको हम लोग साथ जिएंगे, ठीक है दोस्तों। तो मिलेंगे 1 बजे 2 बजे क्लास में, शानदार फ्री क्लास जो आपकी होती है, मजा आ जाएगा। ऐसे ऐसे शान के एमसीक्यू हम लोग यहां पर करते हैं, ठीक है। Thank you so much, take care. इसका पार्ट 2 करेंगे हम लोग मंडे को 9:30 बजे, ठीक है।